तो भाई लोग कैसे हैं आप सब आज मैं आप लोगो को पांच ऐसी कोरियन ड्रामाज के बारा है मैं बताऊंगा जो नेटफ्रिक्स पर जनवरी 2022 से फरवरी 2022 के बीच में रिलीज हुई हैं जिसमें से चार विफ स्रीज और एक मूवी है अगर आप इंगली सब्टारल के इस लिश्ट में एक कोरियन ड्रामा है जो हिंदी में अवल है तो बस आप हमारे साथ वीडियो के अंतक बने बाद जो कुछ भी होता है यह इस वेव स्रीज के आगे की कहानी है जो कॉमेडी रोमास और इसमें आने वाले प्यारे नौप जोग से भरी हुई है इस वेव स्रीज के सारे एपिसोड जनवरी 2022 तक नेट्फिक्स पर कंप्रिट कर दिये गए जिससे आप इंगली में काम करने वाले लोगों के वर्क लाइफ और लव लाइफ को देख पाएंगे इस वेव स्रीज में आपको एक्यूट और रोमांटिक लव स्टोरी देखने को मिलेगी जिसे हाली में 12 फरवरी 2022 को रिलीज किया गया है अगर आपको रोमांटिक कोरें ड्रामा देखना पस सपने 1997 में आए फाइनेंसियल क्रैसिस में बिखर गये अब वे कैसे अपने सपने को पूरा करेंगे और इस दोराने इन दोनों की प्यारी और क्यूट नोगजोग वारी रिलेसंसिप किस तरह आगे बढ़ेगी यह वेव स्रीज इसी के बारे में है यह वेव स्रीज 12 फरव खुद को अपने इस इमोर्टेलिटी रूपी कर्स से आजात करना चाता है और यह यह इस वेव स्रीज की बेसिक स्टोरी लाइन हलांकि यह वेव स्रीज दिसमबर 2001 की सही टेली कास्ट हो रही थी पर फैनली 6 फरवरी 2022 को इसके सारे एपिसोड सा आकर खतम हो गए अगर इसे एक आजीब सा खेल सुरू हो जाता है और पता नहीं यार लोगों के क्या क्या सौक है इस दुनिया में आप इसे इस फिल्म को देख कर ही पता करे तो ज़्यादा अच्छा है खैर इस खेल के दौरान कैसे इन दोनों के बीच प्यार और इमोसन्स डैवलफ होते हैं यह इसी बारे में यह फिल्म है 11 अरवरी को नेट्फिक्स पर रिलीज की गई और सबसे अच्छी बात यह हिंदी में एवलेबल है और आप इसे एक ट्रै तो जरूर दे सकते हैं और अगर आपने यह फिल्म देख लिए तो आपकी इस फिल्म के बारे में क्या राया है मैं कॉम जै बारत